अगर कोई लाइव है तो प्लीज बताइए मेरी आवाज क्या आपको कलियर आ रही है गुड मॉनिग सुरेज जी गुड मॉनिग दीपक कुमार जी गुड मॉनिग राजे जी ठेंक्यू सोमक सर सर्वण जी बहुत गूशन जी पावी जी आज का जो लाइव है मेरे लाइफ का जीवन का बहुत महत्पूर्ण लाइव है तो इस लाइव को थोड़ा सा आप ज्यादा से यादा शेयर कर दीजिए क्योंकि मैंने कभी लाइफ में सोचा नहीं था कि मुझे जिंदगी के इस मुकाम पे पहुंचना पड़ेगा क्यार इश्वर को जो मंजूर है इश्वर जो कराना चाहता है उसके लिए मैं भी तयार हूँ और मेरी जिंदगी की सबसे जो बड़ी गलती रही वो रही ओके लाइफ के बिजनिस को जो मैंने जॉइन किया और यहाँ पे आने के बाद जो मेरी फेस वेलू खराब ही है और जो अभी हो रही है यह मेरी जिंदगी का सबसे गलत नेड़ने था और आज जो मैं इस्पेशल लाइव आपके लिए आया हूँ वो एक इनफोर्मिशन देने के लिए आया हूँ कि कल ओके लाइफ केर के साइंटिस्ट कहूं उनको नेटवर्कर कहूं उनको या फिर उनको पार्टनर कहूं कमपनी का दोस्तों एक कमपनी के अंदर आप और हम जो है न अपनी जिंदी की दाओ पर लगाते हैं और उस कमपनी में जब आपको जोड़ा जाता है बहुत सारे जूट बोले जाते हैं बहुत सारे फेक कमिटमेंट की जाते हैं क्या आपके पास अधिकार नहीं है उन सब का जबाब लेने का मतलब सिर्फ हम अंदे बन के पैसा कमाते रहें आज यह सारे के सारे बोल रहे हैं आज यह सरमा इतना नेगरेटिव बोलता है अभी मैं इनकी एक लेडी लीडर है सोनम जैसवाल उसकी एक वीडियो डालूंगो मैं आप सब देखना जरा प्रोयंग कमपनी को उस ल और उस वीडियो के अंदर छे बार उस लड़की ने बोला है कि मेरको उस दिन ये कंपनी छोड़ देनी चीए थी जब मैंने यह देखा था मैंने को उस दिन ये कंपनी छोड़ देनी चीए थी और उस वीडियो के अंदर इसने सब से प्रोयंग वालों से रिक्वेस्ट की कि यह कंपनी वेकार है और उस कंपनी को बंद करा कि यह लोग मनें विक्रांत नारवाल जो इनके साइंटिस्ट हैं नेटवर्कर हैं या पार्टनर हैं मुझे नहीं मालूम आपको मालूम हो तो आप बताना क्योंकि साइंटिस्ट का काम सिर्फ साइंटिस्ट का होता है नेट पैसा कमाया तो मैं विक्रान नारवालों डीके सारन से या इनके सब लीडर से पूछना चाता हूँ क्या वो हराम का पैसा दिया था क्या फिरी का पैसा दिया था क्या मेहनत नहीं की थी क्या अजे शर्मा जिस दिन आपकी कंपनी में आया था उस महीने का टर्नोवर देख लो तो आप उससे पहले का turnover देख लो, जिस दिन अजे सर्मा आपकी company में आया और उसके बाद का turnover देख लो, और जिस दिन अजे सर्मा ने छोड़ा है उसके बाद का turnover आप देख लो, आपके जिन leaders की पिछले महीने तक 50 लाग business volume था, 17 लाग की जिन की matching गई थी, इस महीने 2 लाग की matching है, आज मैं जो दोस्तो लाइव आया हूँ, इसको ज़्यादा से ज़्यादा आप share करें, क्योंकि मुझे अपनी जान का खत्रा है, मैं again repeat कर रहा हूँ, लाइव के अंदर, मुझे अपनी जान का खत्रा है, Mr. DK Saran से, जो OK Life Care के CEO है, Mr. Vikrant Narwal, जो मुझे WhatsApp पे धंकी दे र इस वीडियो को ज़्यादा से ज़्यादा share कीजिए, क्योंकि मेरे साथ अगर कोई दुरुगटना गटेगी, तो ये लोग responsible होंगे, OK Life Care और इनके लीडर जो होंगे, वो responsible होंगे, क्योंकि मुझे मुझे परसनल अटेक कर रहे हैं, और कल के विकरांद सिंग के live के अंदर, इनकी कंपनी के टॉप अचीवर अखलेश सिंग के बहुत ही परम मित्र कुमर रागवेंदर परताब सिंग, नाम सुन लिजी आप, कुमर रागवेंदर परताब सिंग, जो अपने आपको यूपी पुलिस के अंदर बताते हैं, लखनव में, वो पोस्टेड हैं, पुलिस म जोइनिंग के साथ-साथ, वो ओके लाइफ केर बिजनिस को कर रहे हैं, कल जब विकरान्थ जी लाइव आके मेरे बारे में जूट पे जूट जूट पे जूट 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 बोले जारे थे, जिसका खुलासा, आज रात साढ़े नो बजे मैं आप लाइब में जुड़ना मत भूलिएगा विकरान नारवाल ने कल जितने जूट बोले हैं इस से जूटा इंसान तो इस दुनिया में कोई नहीं हो सकता एक एक जूट का परदा फास मैं करूँगा जो कल विकरान नारवाल ने बोला और विकरान नारवाल जब मेरे बारे म में बोल रहा था उस वक्त कुमर रागवेंदर परताब सिंग स्क्रीन शॉट हैं मैंने डाले हुए मेरे फेस्बूक प्रोफाइल के ओपर आप देख सकते हैं उस वक्त यूपी पुलिस के एक कॉंस्टेबल हैं या क्या है कोई उच पोस्ट पर होंगे मुझे नहीं मालूम है लेकिन ओके लाइफ के इनके लडी पी के अंदर आप जाके देखेंगे तो स्टेश समाला है उन्होंने इनकी जूम मिटिंग के कैई वीडियो हैं उनके मेरे पास मैं योगी जी से यह आगरे करूँगा पूरे यूपी में जो भी परशासे ने उनसे आगरे करूँगा कि अगर मुझे कुछ होता है तो इसके तीन जिम्मेदार खास करूँगे एक डी के साहरन जो ओके लाइफ क का एक लीडर है उसने अपनी पोस्ट से आज डाला और उसमें बहुत गलत गलत मेरे बात लिखा उसका हमने स्क्रीन शॉट लिया वो वाइरल हो गई उसके बाद इनोंने डिलिट किया और वो पोस्ट क्या था थोड़ा सा मैं आपको बता देता हूं दोस्तों मैं आपसे ए जो शराब पीते हैं ये खुद बंद कमरों के अंदर शराब पीते हैं होटनों के अंदर मेरे जीजा जी ने होली वाले दिन मेरे को इनवाइट किया मेरे कुछ दोस्त जो के राइफ केर में मेरे साथ थे हम लोग होली वाले दिन उनके यहां चले गए वहां पे जो मेरे सा वीडियो को डाला जिसमें मेरी तो फोटो भी नहीं आ रही है लेकिन मेरी एक टीम के एक स्टूडेंट जो मेरे साथ जुड़े उनकी फैमिली जब वो उस वीडियो को देखेगी तो उस बच्चे के उपर क्या गुजरेगी जो विचारा कोल रिंग पी रहा था और वहाँ प इतने पर्सनल गए विकरांत नारवाल ने ये वीडियो वाइरल कराया है और अब मैं आधित्य का भी वीडियो डालूँगा और आधित्य अभी मुझे दमकी दे रहा था कि अगर आपने मेरा वीडियो डाला तो मैं ये कर लूँगा वो कर लूँगा रागवेंदर कुमर रागवेंदर परताब सिंग ने विकरांस नारवाल के लाइब के अंदर कमेंट किया है और वो कमेंट क्या किया है कि इसको यूपी में बेजो मैं इसका यूपी के अंदर इनकाउंटर कर दूँगा एक यूपी पुलिस का व्यक्ति इसका मतलब इसने पहले भी कई मासूम के encounter कियोंगे कुवरागवेंदर परताफ सिंग ने इसने बोला अजे सर्मा को यूपी में बेजो मैं अजे सर्मा का encounter करा दूंगा अगर मैं नोकरी नहीं कर रहा होता तो मैं इसको फालके रख देता मैं मिस्टर डी के साहारायं से आज पूछना चाओंगा आप अप कंपनी को एथिकल कंपनी बताते हो आप बोलते हो हमारी एथिकल कंपनी है सोचल मीडिया पे कोई भी व्यक्ति किसी के बारे में अगर अबद्र भाषा का प्रियोग करेगा तो मैं उसकी ID टर्मिनेट करूँगा यह आपकी रिकॉर्डिंग है मेरे पास एक की ID आपने टर्मिनेट की थी उसने गाली बगी थी राकेश अगरवाल को आज आपका एक लाडला डिस्ट्रीबूटर कुमर रागवेंदर परताब सिंग आपके साइंटिस्ट के लाइव में आके मुझे कहता है कि आजे सर्मा का मैं इंकाउंटर कर दूँगा अगर मैं नौकरी में नहीं होता तो मैं इसको फाड के रख देता तो इसके खिलाफ आप क्या अक्षन लेंगे मिस्टर डी के सारन से मैं पूछना चाहूंगा क्या इसकी आइडिया आप तर्मिनेट करेंगे अगर आप तर्मिनेट करेंगे तो आप एक अच्छे सीवा अगर इसकी आइडिया आपने तर्मिनेट नहीं की इसकी वाइफ की आइडिया अगर चलती रही तो इसका मतलब आप भी इनके साथ मिले हुए हैं अब ये हेमन सिंग बोल रहा क्योंकि मैं ओके लाइफ केर में फसने से लोगों को बचाऊंगा, रोज मैं लाइव आँगा, यूटिब के माद्यम से भी, फेसबूक के माद्यम से भी, पिछले चार सालों में इन्होंने जो जो जूट बोले हैं और वो पूरा नहीं किया है, और वो बरगला के इन्होंने जो लोगों को जोड़ा है, हमारी फेस वेलू दाव पे लगी, हमारी महनत दाव पे लगी, हमने अपनी महनत से पैसा कमाया, आज ये लाइव में आके बोलते हैं कि हमने इनको बनाया, आज शाम को मैं विकरान नारवाल का पूरा एपिसोड लेके आ रहा हूं, 9 बजे और बाद इनके सारे लीडर की recording है मेरे पास, चाये वो खंडेलवाल हो, चाये सागर सिना हो, चाये सूनम जैसवाल हो, चाये अकले सिंग हो, चाये आदित्यकॉल हो, चाये और भी बहुत सारे लीडर हैं, जिनोंने personally मुझे phone करकर बोला कि योक्य में घरबर चल रही है, उन सब चम्चे आये हुए, सुनिल कुमार मैं तो देखे गाली बगरा, जितनी मर्जी गाली देनी है, गालियां दो, मुझे कोई फरक नी पड़ता, अब मैं इन सब से उपपर उठ चुका हूँ, अब मैं जब तक, एक एक हिंदुस्तान के एक एक आदमी को यह नी बता दूँगा कि ओके लाइफ केर क्या है, मैं शांत बैठने वाला नहीं हूँ, मैं अगेन माने नहीं है, मुखे मंतरी यूपी के, उन तक ये मैसिज पहुचाना चाहता हूँ, कि ओके लाइफ केर एक कंपनी चल रही है, उसके अंदर एक व्यक्ति कुमर रागवेंदर परताब सिंग, जो इस तरीके के कमेंट कर रहे हैं, कि यूपी पुलिस में हूँ, मैं इसका इंकाउंटर करा दूँगा, तो इस तरीके के व्यक्ति को पुलिस के अंदर रहना, मेरे इसाब से एकदम गलत है, और अब ये बोल रहा है, जब इसको बात पता लगी, मैंने इसको फोन किया, इसकी रिकॉर्डिंग है मेरे पास, अब ये बोल रहा है, तीन दिन पहले मेरा एकाउंट किसी ने हैक कर लिया, ये इतने जूटे इंसान है, ये बदमाशों की कमपनी है, ये मुझे धमकियां दिलवा रहे हैं, और मैं इनके धमकियों से डरने वाला नहीं हूँ, आपको वाइरल करना है, वीडियो करो, मेरे और वीडियो वाइरल करने है, आज से सामको सारे नव बजे से डेली मेरे फेस्बुक पोस्ट पे केवल और केवल नेगिटिव वीडियो आएगी, ओके लाइफ के रुग लेके, मेरा हक है सवाल पूछने का, मैंने अपनी जिंदिकी के कारवाल और कुमर रागवेंदर परताफ सिंग और इनके जो भी लीडर मेरे को बैड कमेंट कर रहे हैं, शोचल मीडिया के माध्यम से, अगर मुझे कुछ हुआ ये सब सेव है, जो लीडर भी यहाँ पे उल्टे सीदे कमेंट कर रहे हैं, जिन्हों ने भी मुझे दिया है ना तुम लोगों को छोडने वाला नहीं हो, मैं इध्यान दखना, जो तुम इस तरीके से लोगों को मिजगाइट कर रहे हो, इस तरीके की चीज़ें तुम कर रहे हो, तुम लोगों को मैं छोडने वाला नहीं हूँ, चाहे मुझे कुछ भी हो जाए, और इस negativity इस company और इसके leader की वैसे फ़ेली है एक एक leader का खुलासा करूँगा जिसको मेरे खिलाफ लाइवाना है जिसको मेरे खिलाफ जो भी बोलना है वो सब बोलो अब सब का हिसाब किताब मैं करूँगा इस वीडियो को ज़्यादा स्यादा शेर कीजिए आज शाम को साड़े नौ बजे मेरे साथ जुड़ना ना भूलिए अगें रिपीट कर रहा हूं अगर मुझे कुछ हुआ धीके सारन विकरांत नारवाल और कुमर रागवेंदर परताब सिंग ये सब लोग जिम्मेदार होंगे अगर आजे शर्मा को कुछ क्लिकरांट